कई मैं लखनव तक सुना कि आठ आठ बुल्डोजर उनके घर लगा दिये गए यह फिजूल अफवा न फैलाई निस गई तो अफवा फैलाई जा रही है कि यहां आठ बुल्डोजर यादव जी के घर के बगल में खड़े हैं आप लोगी मंदारी से बताओ एक भी है कहीं प है मनी बाओ भी झालिया पार्वी पस्ते दो कि अगरें अलबं चर्द वालिया कुछा मुँभू है पत्र का रही है मनीश लखनव तक सुना कि 88 बुल्डोजर उनके घर लगा दिये गए यह फिजूल अफवा ना फैलाएं लोग कोई भी बेक्ति हो अफवा फैलाने वाले लोग को छोटे-छोटे विचारे चेहनल वाले लोग भिना वजय का बयान दे रहे हैं कि 88 बुल्डोजर उनके घर के सामने खड़े हैं मैं तो वहां भी उस पक्ष के पास भी गया इस पक्ष के अभी आया कहीं मुझे नजर नहीं आया तो यह ऐसी घटनाओं में हम उन साथियों से कहूंगा कि अफवा न फैला में जो न्याय की बात है सरकार कटिबंध है तोनों पक्षों को जो न्याय दिलाने के लिए सरकार ने दिलाएं अब यह देखा जा रहा है कि पुरा राजनीती का रंग ले रहा है यादो बनाम ब्रामन समाजवादी परणा भाजपा हो रहा है इस पर आप यह हम इसके पक्षतर नहीं है आप बताएं पाल भी इन्वालब है केस में राजभर भी इन्वालब है ब्रामन भी इन्वालब है यादो भी इन्वालब है तक कैसे एक जाती का मामला बना रहे हो अगर यह राज़नीत करने वाले लोग इस तरह की बात कर रहे हैं तो हम उनकी बात से साहमत नहीं है आर्थिक मदद की बात वह रही है है मदद होनी चाहिए दोनों पच्छों को सवाल यह है कि बीजीपी के नेता तमाम नेता रहे हैं वर तमान प्रकास राजबार हम दुनिया की बात नहीं करते हैं अपनी बात करते हैं हम आपके हां आय हैं हम भी एंडिये के घटक दल हैं लेकिन हम दोनों पक्छों के हां आये हमको दो कोई मना नहीं किया अलग-अलग लोगों की सोच है अलग-अलग समझ है जो जिसकी जो जैसी सोच है वह इसा कर रहा है हमारी जो सोच हम अपना कर रहे हैं कहां है महराज फिर आप वहीं सवाल कर दे मैं आपसे कह रहा हूं नोटिस गई जो अफवा फैलाई जा रही है कि यहां आठ बुल्डोजर यादव जी के घर के बगल में खड़े हैं आप लोगी मंदारी से बताओ एक भी है कहीं पिर ऐसी खबर क्यों यह तो सरकार को बद